हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है अन्ना Impulse hindi की एक और नई वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम करेंगे iBall की तरफ से आने वाले नेक बैंड की अनबॉक्सिंग और देंगे आपकी डिटेल में रिव्यू भी। और आजकल वैसे भी नेक बैंड हर किसी की नेसेसिटी हो चुकी है, क्योंकि भाई वर्क फ्रॉम होम के लिए हो, चाहे वो ऑनलाइन क्लासेस के लिए हो, नेक बैंड, हेडफोन, ईयरफोन या फिर टी डब्ल्यू एस तो चाहिए ही हमें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फ्रंट में आपको रेड कलर का बॉक्स देखने को मिल जाता है, जिसमें हमें आई का बड़ा सा लोगो देखने को मिल जाता है और कोई ब्रांडिंग नहीं देख रहा मिलती अपन को iBall की। फ्रंट के अंदर सिर्फ आई लिखा हुआ है। Twelve hour play time, ear wear base, Bluetooth five point O, neck band earphone with mic. और पीछे भी हमें कुछ इन्फॉर्मेशन दे रखी है, like S M L buds included, मतलब साइज़ है, और comfort fit earphone, high sensitivity mic और light weight flexible neck band, Bluetooth five point O, up to two eighty hours stand by time, battery charging time four hours और playback time up to twelve hours full volume. और जो वेट है वो सिर्फ थर्टी ग्राम है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, जो इसे जिम, जिम के पर्पज़ में भी काफ़ी अच्छा बना देता है। यहाँ पे हमें प्राइस देखने को मिल जाती है जो कि है सेवनटीन हंड्रेड, जो कि काफ़ी दे रखी है, लेकिन आपको काफ़ी सस्ते में मिल जाते हैं। ये बॉक्स को ओपन करते हैं। यहाँ पे हमें एक अच्छा सा ब्लैक कलर का ऐसे डायनामिक टाइप अपन को एक ईयरफोन्स की पिक्चर देखने को मिल जाती है और यहाँ पे हमारे ईयरफोन्स हैं। ठीक है, नेक बैंड को साइड रख लेते हैं। रेड कलर की केबल देखने को मिलती है जिसमें iBall की ब्रांडिंग है और कुछ ईयर टिप्स देखने को मिलती है जो एस और एम साइज़ है और एक कंफर्ट टिप्स भी दे रखी है यहाँ पे। ये इंस्ट्रक्शन मैनुअल है, पढ़ लेना एक बार, जिससे आपको पता चल जाए कि एंड और रिसीव कॉल कैसे करते हैं। बॉक्स को रखते हैं साइड में। अब इसकी बात करते हैं गाइस। तो चलिए सबसे पहले तो इसको खोल लेते हैं। एक सेकेंड, ये लो, खोल लिया भाई, कुछ नहीं है, खाली है, हटा देते हैं। ये रहे हमारे नेक बैंड जो कि काफ़ी फ्लेक्सिबल है, फ्लेक्सिबल नेक बैंड है भाई। और यहाँ पे देखो ये फ्लेक्सिबल रबड़ या सिलिकॉन का यूज़ हुआ है जहाँ तक मेरे को लग रहा है। और यहाँ पे आपको गुड क्वालिटी का प्लास्टिक देखने को मिल जाता है। ब्रेडेड, ये ब्रेडेड अपने वायर्स नहीं है, जिसकी वजह से हमें टूटने का काफ़ी डर रहेगा, बट हाँ ठीक है, ब्रेडेड वायर आजकल कोई कंपनी देती नहीं है और वायर काफ़ी थिन है, जिससे टूटने के चांसेस और बढ़ जाते हैं। यहाँ पे हमें कुछ कंट्रोल्स दे रखे हैं, मैं जूम कर देता हूँ एक बार। लाइक ये, आ, ये हमारा है ट्रैक आगे करने का और वॉल्यूम अप का, ये है एंड रिसीव और ऑन ऑफ करने का, और ये प्रीवियस ट्रैक और वॉल्यूम डाउन का। और यहाँ पे हमें एक एलईडी फ्लैश भी देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे हमें, यहाँ पे भी कुछ है, एक सेकंड मैं बताता हूँ आपको।
और ये हमें मिक देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे हमारे चार्जिंग केबल है जो कि है माइक्रो यूएसबी। और यहाँ पे हमें मैग्नेटिक कंट्रोल देखने को मिल जाता है। कंट्रोल कुछ नहीं है, बस मैग्नेट लगी हुई है जिससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, बस एक स्टाइल है। क्योंकि बड़े ब्रांड्स या फिर कह सकते हैं कुछ थोड़ा बहुत इन्वेस्ट करने में आपको वन प्लस या फिर रियलमी जैसे बड्स दिखते हैं, जिसके अंदर आप ऐसे कर देंगे तो ऑटोमेटिकली वो प्ले पॉज हो जाएगा अगर आपके पास सेम कंपनी का फ़ोन है तो। जबकि आई बॉल ने ऐसा कुछ नहीं दे रखा। वैसे है तो बढ़िया। वैसे इसकी जो बेस है वो इतनी बढ़िया नहीं है और जो इसकी साउंड है वो अच्छी है, चाहे हाई वॉल्यूम पे सुनो, चाहे हाफ वॉल्यूम पे सुनो, चाहे लो वॉल्यूम पे सुनो, जो मुझे काफ़ी बढ़िया लगी। और इसका जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो भी अच्छी लगी मेरे को। और जो मेरे को इसके अंदर सबसे अच्छी चीज़ लगी वो इसकी प्राइस है, क्योंकि भाई मेरे को ये सिर्फ सेवन हंड्रेड रुपीज़ का पड़ गया और आपको ऑनलाइन ये twelve hundred to thirteen hundred का पड़ेगा, तो वो मुझे थोड़ा सा ज़्यादा लगा। क्योंकि उसके बाद आप कुछ और रुपए जोड़ के आप एक अच्छा सा वन प्लस का ले सकते हैं या फिर रियलमी का ले सकते हैं, जो कि अभी काफ़ी सस्ता हो चुका है। और उस प्राइस में तो भाई अगर इतना इन्वेस्ट कर रहे हैं तो इस प्राइस में आपको ईयरबड्स भी देखने को मिल सकते हैं, like T W S, Realme के और एम आई के। तो हाँ ठीक है, क्योंकि सेवन हंड्रेड की प्राइस में बढ़िया है और थर्टीन हंड्रेड की प्राइस में भाई आई बॉल वैसे भी बहुत अच्छा ब्रांड है और ट्रस्टेड ब्रांड है, बट अब नो मोर, बंद हो चुका है ब्रांड। बट हाँ ठीक है, वारंटी भी आपको वन ईयर की वारंटी मिल जाती है, जबकि आपको एम आई और सिर्फ सिक्स मंथ्स की वारंटी देते हैं। तो I think अगर सेवन या फिर थाउजेंड रुपीज़ के अंदर ये ग्रेट परचेज होगी, लेकिन अगर आप थर्टीन हंड्रेड में ख़रीद रहे हो, ट्वेल्व हंड्रेड में ख़रीदोगे तो थोड़ा सा वो ज़्यादा हो जाएगा। क्योंकि अगर थोड़ा बहुत इन्वेस्ट और करें तो हमें रियलमी जैसे या फिर एम आई जैसे बड्स भी देखने को मिल जाते हैं और ईयरबड्स भी देखने को मिल जाते हैं और वन प्लस के भी आ जाते हैं, बुलेट वायरलेस जी, जिसके अंदर टेन मिनट्स के अंदर आप टेन आवर्स तक म्यूज़िक सुन सकते हो, तो वो एक अच्छी परचेज होगी। बट हाँ, जिस प्राइस में आ रहे हैं वो बढ़िया है, तो कंसिडर कर सकते हो अगर seven hundred to thousand rupees के अंदर पड़ रहे हैं तो। तो भाई आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये पसंद आया हो और अगर आप twelve thirteen hundred rupees invest करना चाह रहे हो तो आप देख लेना, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा और देख लेना प्राइस फ्लक्चुएट भी हो सकती है, वो चेक कर लेना। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you guys.